जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, चौदह अक्टूबर अमावस को माँ काली को आमने सामने से देखना है तो ये भोग रख देना अपने घर में। माँ काली आपके आमने सामने आकर खड़ी होकर आपसे बात करेगी। जब आप माँ काली का सबसे ज़्यादा प्रिय भोग अपने घर में, मंदिर में माता काली का नाम लेकर रखेंगे। तो चलिए दोस्तों, मैं आप सभी को पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बताने वाली हूँ, लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। जितने भी माता काली के भक्त हैं वो इस वीडियो को अच्छे तरीके से सुन रहे होंगे, क्योंकि उन्हीं के लिए ये खास जानकारी है। कुछ भक्त माता काली के ऐसे हैं जो कि माता काली को आमने सामने से देखना चाहते हैं और उनसे बात करना चाहते हैं और उनसे अपनी मनोकामना पूरी कराना चाहते हैं। तो वही चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से ये बताने वाली हूँ, चौदह अक्टूबर अमावस को माँ काली को आमने सामने से देखना है। अगर आपको बात करना है माँ काली से तो अपने घर के मंदिर में माता काली का नाम लेकर चौदह तारीख को ये भोग रख देना। इसमें थोड़ा सा आपका खर्चा होने वाला है, लेकिन आप पहली बार ये भोग माँ काली के नाम का रखेंगे तो रात को करेक्ट बारह बजे के बाद माँ काली आपके पास आएगी और सामने से आकर बात करेगी। और उस समय आपको घबराना नहीं है, डरना नहीं है, माँ समझकर उनसे बात करनी है, ठीक है। तो मैं आप सभी को बताने से पहले एक रिक्वेस्ट कर रही हूँ आपसे, जितने भी भक्त ये वीडियो को देख रहे हैं लाइक ज़रूर कर देना, कमेंट में जय माता काली ज़रूर लिख देना। जो व्यक्ति मेरी कमेंट में जय माता काली लिखेगा उस व्यक्ति की हर एक मनोकामना स्वयं माता काली ही पूरी करेगी। और चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब सबसे पहले कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आपको ऐसी जानकारियाँ मिलती रहेंगी जो आज तक कहीं भी नहीं मिली होगी। तो चौदह अक्टूबर को अमावस है, ठीक है। अमावस वाले दिन आपको करेक्ट बारह बजे ये कार्य करना होगा जो मैं बताने वाली हूँ। मतलब अपने घर के मंदिर में आपको करेक्ट बारह बजे कुछ भोग है जो बताऊंगी, जो रखना है माँ काली का नाम लेके, माता काली का मंत्र बोल के पांच बार, ठीक है। भोग सुन लो पहले ध्यान से, तभी आपकी समझ में आएगा। पांच बतासे, दस लौंग, एक नींबू, एक जायफल, पांच तरह की मिठाई, उसे पांच मेल की मिठाई भी कहा जाता है, ठीक है। एक शराब का छोटा पौवा।
ये चीज़ आपको अपने हाथ से माँ काली को चढ़ानी नहीं है, ठीक है। अब कुछ लोग ऐसे हैं जो बोलेंगे कि हम माँ को शराब नहीं चढ़ाएंगे, ये नहीं चढ़ाएंगे, वो नहीं चढ़ाएंगे, कुछ बोलते हैं लोग ऐसे, ठीक है। आप मत चढ़ाओ अपने हाथ से, पर उनके नाम का रख सकते हो, ठीक है। रखने की ही बात हो रही है यहाँ पे, आपको कुछ नहीं करना है, अपने हाथ से चढ़ाना नहीं है किसी भी चीज़ के ऊपर। आपको सिर्फ ये सामान लेकर सारा माँ काली से पहले हाथ जोड़कर विनती करनी है, हे माता काली मैया मेरी परमेश्वरी, आज अमावस्या की रात मुझे अपने रूप में साक्षात दिखिए और मेरे से बात कीजिए। आप इतना बोल देना, करेक्ट बारह बजे ये उपाय करेंगे, बारह बजे के बाद ही माता काली आपके पास किसी भी समय आएगी, क्योंकि जो अमावस होती है, अमावस के समय माता काली बाबा भैरवनाथ दोनों एक साथ चलते हैं, ठीक है, और एक साथ घूमते हैं अमावस की रात में। तो आप अगर ये उपाय करेंगे तो माता काली आपके पास ज़रूर आएगी, आपको अपने दर्शन देगी साक्षात, और उसके साथ साथ आपसे बातें भी करेंगी। जो आप अपनी बात अगर कुछ करना चाहते हैं, आपके कोई मन में ऐसी बात है जो आप सिवाय माता काली से ही करना चाहते हैं और किसी से नहीं करना चाहते, तो वही बात आप माता काली से कर सकते हैं। ये उपाय करने के बाद, माँ को भोग लगाने के बाद, जब माँ आपके पास आएगी, और आपको मंत्र कौन सा बोलना है वो भी ध्यान से सुन लें। मंत्र आपको बोलना है माता काली का, ओम क्रीं कालिकाय नमः। पांच बार इस मंत्र को बोल देना। बोल के अपने घर के मंदिर में इनको सामान को, भोग को रख देना और हाथ जोड़कर माता काली से यही बोलना रखते समय कि हे माता काली मैया परमेश्वरी, अमावस्या की रात में मुझे दर्शन दीजिए, अपने साक्षात मेरे सामने आकर खड़ी हो जाओ माँ, मैं आपसे बात करना चाहता हूँ और ये जो भोग है मेरा स्वीकार ज़रूर कीजिए। आप बस इतना बोल देना, माँ काली आपके पास आएगी, आपका भोग स्वीकार करेगी और आपसे आकर बात करेगी। और आपको डरना नहीं है माँ काली को देखकर। और मैं पहले बता दूँ, जो इंसान स्ट्रोंग है उसी को माता काली सबसे पहले दिखेगी और जो वीक है उसको माता काली नहीं दिखेगी। क्यों? क्योंकि कोई व्यक्ति जब डरता है तो फिर माँ उसे अपना रूप दिखाएगी तो वो तो खड़े खड़े मर जाएगा, तो माँ ऐसा थोड़ी ना होने देगी अपने भक्तों के साथ। तो इसलिए स्ट्रोंग बन के रहो आप हमेशा, तो आपको किसी भी देवी देवता से, भगवान से कभी जीवन में भूत प्रेत से डर ही नहीं लगेगा। तो बस ये कार्य आप करके देख लो चौदह तारीख को, गारंटी के साथ आपको माँ काली सामने से खड़ी होकर दिखेगी, आपसे बात करेगी। और हाँ, करेक्ट बारह बजे ये उपाय करना है आपको, और बारह बजे के बाद ही माता काली आएगी। अमावस्या की रात में माँ काली बाबा भैरवनाथ दोनों एक साथ चलते हैं और जागृत जागृत रहते हैं। आप अगर आप कोई मनोकामना मांगेंगे वो भी पूरी होएगी। तो चलिए दोस्तों, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव। माता काली आपकी मनोकामनाएं पूरी।